नमस्कार, हर पेपर में 33 प्रश्न 25 के देने होंगे उत्तर। आज के समाचार पत्र में ये रिपोर्ट प्रकाशित है। CSJMU यानी Kanpur विश्वविद्यालय में परीक्षा का पैटर्न क्या होगा, प्रारूप क्या होगा, इस संबंध में खबर प्रकाशित है। स्नातक द्वितीय और अंतिम वर्ष के पेपर में 100 प्रश्न होंगे, जिसमें छात्रों को सिर्फ 75 प्रश्नों के जवाब देने होंगे। ये 100 प्रश्न उस विषय के तीनों पेपर से दिए जाएंगे। मतलब प्रश्न पत्र तीन भागों में बटा होगा। पहले भाग प्रथम पेपर के 33 प्रश्न, दूसरे भाग में द्वितीय पेपर के 33 प्रश्न और तीसरे भाग में तृतीय पेपर के 34 प्रश्न होंगे। तीनों भाग से छात्रों को 25-25 प्रश्नों का उत्तर देना अनिवार्य होगा। इसके लिए डेढ़ घंटा समयावधि निर्धारित की गई है। यह बात छत्रपति शाहू जी महाराज विश्वविद्यालय यानी CSJMU के रजिस्ट्रार डॉक्टर अनिल यादव ने कही। उन्होंने यह जानकारी Kanpur university geographers academic association द्वारा आयोजित लेक्चर सीरीज में हिस्सा लेते हुए दी। डॉक्टर यादव ने कहा कि इसी तरह परास्नातक अंतिम वर्ष के छात्रों को 60 प्रश्नों में 50 के उत्तर ही देने होंगे। लिखित परीक्षा के प्राप्तांक के आधार पर प्रायोगिक परीक्षा के अंक निर्धारित होंगे। परीक्षा बहुविकल्पीय माध्यम से हो रही है। एक विषय का सिर्फ एक पेपर कराया जा रहा है। अभी तक स्नातक के विषयों में तीन पेपर होते थे। Professor Sanjay Swarnkar, professor Varsha Gupta, professor B W Pandey, Anil Kumar Sahu ने अपने विचार भी रखे। और अध्यक्षता कूगा के अध्यक्ष डॉक्टर जी एल श्रीवास्तव ने किया। संयोजन डॉक्टर संगीता सिरोही और डॉक्टर अनीता निगम ने किया। Doctor S P Asthana, doctor Anjana Srivastava, doctor Aarti Bishnoi, doctor Vanita Singh आदि मौजूद रहे। तो अब तक आपको बात समझ जानी चाहिए। ऐसे क्वेश्चन पेपर जो तीन भागों में होते हैं, बीए कर रहे हो आप, बीए में Hindi first, Hindi second, Hindi third, तीन विषयों में अगर हिंदी बटा हुआ है, बीएससी में फिजिक्स अगर तीन विषयों में बटा हुआ है, तो तीनों का पेपर एक में ही होगा। और जो आपके प्रश्न हैं वो तीनों पेपर से 33, 33, 34 इस अनुपात में प्रश्न आएंगे। आपको 25, 25, 25 का ही उत्तर देना है। यह बात आप जान लीजिए। यह परीक्षा का प्रारूप है। परीक्षा बहुविकल्पीय माध्यम से संपन्न होगी, यह भी आपको स्पष्ट हो जाना चाहिए। बाकी Kanpur विश्वविद्यालय से जुड़ी हर अपडेट्स अब तक हम आप तक पहुंचाते आए हैं, भविष्य में भी पहुंचाते रहेंगे। तो इसके लिए स्टे ट्यून्ड रहिए the university connection. धन्यवाद, नमस्कार।